अनियंत्रित होकर खड़ में पलटी बस 20 यात्री जख्मी सीतापुर की रहुसा थानाक शेत्र अंतरगत बीती रात 50 सयात्रियों सी भरी एक बस अनियंत्रित होकर पानी भरे खड़ में पलट गई इस दुर घटना में लगभग 20 लोग जख्मी हो गए जबकि 6 लोगों को गंपीर हालत में जिला अस्पताल में रेफर किया गया है पूरा मामला तब और के भी तलाकला गाउं के लोग 36 गड़ मजदोरी करने के लिए एक प्राइवेट बस से जा रही थे बुद्वार देर रात पस रेवसा थानाक शेत्र के खुरवलिया गाउं नजदी की पहुँच तभी सामने से आ रहे एक वाहन को ओवजे करते समय बसा नियंतरित हो गई और पुलिया को पार करती हुए ख़़ में जागेरी इससे शोर गुल मजग गया किसी तरह ल्यात्री बाहर निकले और उन्होंने पुलिस कंच्रोल रूम पर कॉल कर मामले की जानकारी दी जन्रत एक्सप्रेस के बाहर बाहर सुलिए कॉल हो जानकारी आगेरी दूम करते समय आगेरी में इससे का सब्सक्रोल करते हैं ट्रत एक्सप्रेस कंच्रोल यूट्यशन पार नियुक्तरि इससे जानकारी आगेरी आगेरीतालिय। सब्सक्राइब करें जनरत एक्सप्रेस को और पाए अपने शहर की खबरें